नमस्कार में पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं बिहार इंसोर्स रेल भी एंटी पीसी और आरार भी सहित ग्रूप डी के लिए एक बड़ी खुश कब्री है जी हाँ आपको बताते चले कि छात्रों का संगर कहीं न कहीं अब सफल हो गया है आपको पता है कि आरार भी ए भांधरी को लेकर बिहार से उत्तर प्रदेश तक हर जगा चात्र चक्का जाम सरक जाम रेल जाम कई तरह के प्रदशन कर रहे थे लगातार अंदोलन कर रहे थे पुलिस से पिटाई दिखाए बहुत सारी बाते चले लेकिन अब जाकर उनका ये संगर्स जो है सफल हो गया ह और उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है क्यूंकि छात्रों के सभी मांगों को अब रेलवे बोर्ट में माल लिया है और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है आपको बताने चले कि रेलवे ने अब गुरूब बी करमच्वारी की भरती के लिए होने वाली लेवल वन की एक ही परिक्षा कराने का निर्दलिया है पहले दो कम्प्यूटर अधारित परिक्षाएं होती थी उचसतरिये समीती की रेलवे बोर्ट को दी रिपोर्ट के अधार पर यह फैसला किया गया है पांच राजियों के चुनाव नतीजों के बाद इस की जानकारी दी गई है रेले भरती बोर्ट के लेवल वन और एंटीपीसी परिछाओं में गर्बरी के विरोध में प्रदर्शन कायों की सभी मांगे मानते वे यह फैसला हुआ है जुनियर कलर्थ से लेकर स्ट्रिसन मास्टर तक एंटीपीसी के 35,281 पदों के लिए भरती अभियान के विरोध में इस महीने के शुडू में बिहार, उत्तर परदेश और जारखंड में व्यापक विरोध परदशन हुए थे साथ ही आपको उताचले रेले ने कहा है कि एंटीपीसी के रिक्त पदों के लिए दूसरी चुरंकी कम्प्यूटर अधार्ट परिक्षा में सौटलिस्ट उमिदवारों की संख्या अलग-अलग शेन्यों में रिक्त पदों से 20 गुना अधिक होगी पहले क्वाइलिफाई घुशित उमिदवार क्वाइलिफाई ही रहेंगे और सौट लिस्ट होने वाले अतरिक्त उमिदवार की सूचना अलग से दी जाएगी सभी वेतन अस्तरों के पुनर इछित पडिनाम अप्रेल के पहले हफ्ते में घुशित कर दिये जाएगी लेवल 6 के लिए CBT दो मही में होगी आपको बताते चले जो लेवल 6 के लिए CBT दो मही में होगी यूनिक उमिदवारों का RRB गड़े का चयन गठित कमीटी ने ये फैसला किया है सभी वेतन अस्तरों से पुनर इछित पडिनाम अप्रेल के पहले हफ्ते में घुशित कर दिये जाएगे रेलवे भरती बोर्ड ने NTPC के परिणाम पर हुए बिवात के बाद ये समीती गठित की थी और इस समीती ने एक बड़ा फैसला लिया है कि अब जो परिणाम है वो घुशित के जाएगे और 20 गुना भरती की जाएगी 20 गुना परिणाम निकाले जाएगे यही मुद्दा था कि RRB और NTPC के चात्र गुरुबडी के चात लगातार रिजल्ट भी वे धान्दली को लेकर प्रदोशन कर रहे थे अब उनकी सारी मांगों को मालनी आ गया है लेवन वन ही एक ही परिक्षा दी जाएगी गुरुबडी के लिए इन सारी मांगों को मानते में कहीं न कहीं अब छात्रों की जीत सुनिशित हो गई है तो अब खुशकबरी का इंतिजार है अप्रेल मेहने में जिन छात्रों का नहीं हुआ हैं आने वाले दिनों में अब उनका भी रिजल्ट आ जाएगा आप देख रहें बिहार इसौर्स मारे साथ बने रहे हैं मारे चाहल को सब्सक्राइब करें फेस्बूप पीच को लाइक करें धन्यवाद